अन्देखी की भेट चड़ी स्वास्त सुविधाएं अस्पताल में सुविधाएं तालू में कैद यह है कोटा संभाग के सांगोद उपखंड मुख्याले स्थिफ राज के सामुदाएक स्वास्त किंद डॉक्ट्रों की कमी से जूज रहे इस अस्पताल में हाल ही में चिकेट सको के पद को भर दिया गया लेकिन जाज की ज़रूरी जाज सुवधाओं का लाब अभी मरीजों को नहीं मिल पा रहा अस्पताल में उस्थन रोजाना 400 से जादा मरीज आते हैं लेकिन अस्पताल में सोनोग्राफी, एक स्वरेइ, ऑपरेशन ठीटर जैसे सुवधाओं का लाब यहां मरीजों को नहीं मिल रहा सांगोद अस्पताल में आपरेशन ठीयेटर है लेकिन सर्जुन नहीं होने से इसके उपर ताले लगे हुए है कुछ ऐसा ही हाल देखिए सोनोग्राफी जाच कक्ष का भी है सोनोग्राफी जाच के लिए कार्मिक नहीं होने से लाखों रुपए की मशीने धूल भाक रही है सोनोग्राफी जाच सुबधा ठप होने से सबसे ज़्यादा परिशानी गर्वति महिलाओं को हो रही है जिसके वज़े से मरीजों को सोनोग्राफी जाच के लिए मजबूरन 60 किलोमेटर दूर कोटा जाना पड़ता है जाना पड़ता है जाना पड़ता जाना पड़ता है पड़ता है एक सो आट एमबूलन्स कंजम होकर पड़ी है अस्पिटाल में महज एक एम्बुलेंस है जो बरसो पहले सांसद कोश से मुहया हुई थी लेकिन इसके भी हाल बुरे हैं रास्ते में कब बंद हो जाए इसकी कोई गारंटी नहीं प्रदेश सरकार अस्पतालों के सबधाओं में बढ़ोतरी को लेकर लगातार प्रयास कर रही है लेकिन वेभागियान देखी के वज़े से लाखों के मशीने अस्पताल में बेकार पड़ी हैं जिसका लाव मरीजों को नहीं मिल पा रहा इमान सुमान जी मीडिया कोटा